नमस्कार, मैं हूं praful.sharma24। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल samvadsangeet में। Vocal Abuse के Part 2 में मैं बात करूंगा क्या प्रॉब्लम हो सकती है आपको अगर आपने इन सारे जो रीजंस मैंने बताए हैं अगर इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया या आपने इसको समझ के ठीक नहीं रखा तो क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है, और अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है या शुरुआत हुई है तो उसको कैसे ठीक करना है, इस वीडियो का ये टॉपिक होगा। तो इसको ध्यान से देखिए ताकि आप इन सारी चीज़ों से बच सकें और आवाज़ को हेल्दी रख सकें। चार कैटेगरी मैंने बताई थी इसमें। पहला था स्पीच रिलेटेड, सेकंड था सिंगिंग रिलेटेड, थर्ड था lifestyle and habit related, and the last one medical और क्लिनिकल रिलेटेड Vocal Abuse. और इन चारों से इंडिविजुअली क्या बुरा असर पड़ता है आवाज़ पे, और इन टर्न अगर ये आप चारों चीज़ नहीं ध्यान देते हो तब आवाज़ पर किस स्टेज पर क्या चीज़ हो सकती है, आवाज़ कैसे ख़राब हो सकती है, वो इस टॉपिक पर मैं पहले, पहले बात करूंगा, बाद में हम सोल्यूशन पे बात करेंगे। स्पीच रिलेटेड Vocal Abuse से आपकी आवाज़ एग्जॉस्ट हो सकती है, आपकी आवाज़ थक जाएगी, उसका जो टोन है वो ख़राब हो जाएगा, आवाज़ काफ़ी स्क्रैची, काफ़ी हस्की हो जाएगी और आवाज़ ठीक से निकलेगी नहीं, आवाज़ फंसी फंसी निकलेगी। सिंगिंग रिलेटेड Vocal Abuse से आपकी आवाज़ परमानेंटली और टेम्परेरीली डैमेज हो सकती है, मतलब आपकी आवाज़ गाने में निकले ही ना, ऐसा भी हो सकता है। और lifestyle and habit related, uh, vocal abuse से आपको क्या हो सकता है, आपका तो फिजिकल कंडीशन तो प्रॉब्लम हो ही सकती है, आपको फिजिकल इश्यूज तो हो ही सकती है, साथ ही साथ जो आपको हेल्दी बॉडी चाहिए अच्छे वोकल प्रोडक्शन के लिए, वो आपकी आवाज़ को मिलेगा नहीं। आपका डाइजेशन वीक होगा, एसिडिटी का इशू होगा। जो एनवायरनमेंट चाहिए, जो कंडीशन चाहिए आपके बॉडी की, आपके वॉइस को सही तरीके से फंक्शन करने के लिए, वो उसको नहीं मिलेगा। And the last one is medical and clinical related Vocal Abuse. तो medical and clinical related Vocal Abuse अगर आपको है, अगर आपकी आवाज़ ऑलरेडी किसी तरीके के मेडिकल इश्यूज फेस कर रही है और उस सिचुएशन में अगर आप वॉइस प्रोडक्शन कर रहे हो, ज़बरदस्ती उसको यूज़ कर रहे हो, तो उससे वोकल प्रोडक्शन काफ़ी डिस्टर्ब्ड हो जाएगा, आवाज़ काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो सकती है। ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो इंडिविजुअल Vocal Abuse टाइप से आपको हो सकती है, और अगर ये काफ़ी टाइम तक रही तो इससे क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है उसके ऊपर अब हम बात करेंगे। सबसे पहली स्टेज है Vocal Abuse की Inflammation, जिसको हम स्वेलिंग कहते हैं या सूजन। तो जब आप बात करेंगे तो आपके गले में आपको दर्द महसूस होगा, या आप जब बात करेंगे तो आवाज़ आपको इरिटेटेड साउंड करेगी, आपको ठीक से बोलने नहीं होगा। तो ये first stage of Vocal Abuse है, गले में Inflammation होना या वोकल मसल्स में स्वेलिंग होना। अगर आपने इसको इसी स्टेज पे ठीक नहीं किया, it turns into phonatory gap. Phonatory gap is nothing but आपके वोकल कॉर्ड में गैप आ जाता है। नॉर्मली जब वो फंक्शन करता है तो वो एक दूसरे से चिपका हुआ रहता है या साथ में वाइब्रेट करता है। Phonatory gap की वजह से क्या होता है, आवाज़ में वोकल कॉर्ड में ऐसा छोटा सा गैप आ जाता है जिसमें से without voice, without sound air pass हो जाता है, और जिससे आपको एक आवाज़ में एक गैप सुनाई देता है। जब आप बोलते हो तो उसके साथ में हवा निकल जाती है। That is a second stage of vocal abuse. तो फर्स्ट इज Inflammation, जिसको अगर आपने ठीक से ध्यान दे दिया तो आप सेकेंड स्टेज पे नहीं जाओगे, जो कि phonatory gap है। अगर phonatory gap आपको हो गया है और आपने वहाँ पर भी उसको नहीं रोका, it turns into vocal nodules, जो गांठ हम कहते हैं, गले में गांठ पड़ जाती है, वोकल कॉर्ड्स में गांठ आ जाती है। इन दिस स्टेज आपकी आवाज़ का जो टोन ही ख़राब हो जाता है, आप लंबे टाइम तक नहीं गा सकते, आपको आवाज़ में दर्द महसूस होगा, ठीक से आपके वोकल कॉर्ड्स वाइब्रेट नहीं होंगे, आप ठीक से गा नहीं पाएंगे, आपका रेंज कम हो जाएगा, आपका जो स्टेमिना है वो कम हो जाएगा। vocal Nodules भी आप ठीक कर सकते हो, उसके लिए भी ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो भी अब विदाउट ऑपरेशन आप ठीक कर सकते हो सही तरीके का रूटीन और प्रॉपर एक्सरसाइज से। लेकिन अगर vocal Nodules भी आपने ध्यान नहीं दिया और ज़बरदस्ती आवाज़ को पुश करते गए, then it turns it to vocal polyp. तो Vocal Polyp ये होता है कि गले के वोकल कॉर्ड पर फ्लैश, लंप ऑफ फ्लैश इकट्ठा हो जाता है, जो काफ़ी टाइम से अगर आप वोकल प्रोडक्शन गलत तरीके से करते हो तो वहाँ पर एक लंप ऑफ फ्लैश, फ्लैश का एक टुकड़ा वहाँ पर छोटा सा बनने लगता है। और अगर आपने यहाँ पर भी अपने आप को नहीं संभाला, और Vocal Polyp को आपको ऑपरेट करके ही निकालना पड़ता है, वो ऐसे ठीक नहीं होता। And if you don't stop here, it turns it to vocal cyst. Cyst क्या होता है? वो जो गांठ होती है उसके अंदर या तो पस या तो एयर या तो वाटर इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से it can turn into cancer. तो छोटी सी Inflammation कैन कॉज कैंसर अगर आप उसको ध्यान नहीं दें तो। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसा कि मैं कह रहा हूँ, आप इसको लाइटली मत लीजिए। आवाज़ आपको भगवान ने जो दी है उसको सही तरीके से यूज़ करिए, उसको मिस ट्रीट मत करिए। और बहुत सारे लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं और ज़बरदस्ती करते हैं अपनी आवाज़ के साथ में, और फिर बाद में उसका नतीजा उनको भुगतना पड़ता है। आप इसको मत लाइटली लीजिए। अब तक तो समझ चुके हैं कि क्या स्टेज तक आपकी आवाज़ जा सकती है अगर आपने इसको सही स्टेज पर नहीं रोका तो। अगर आपको बिगनर स्टेज पे ही Vocal Abuse है, Inflammation या फिर phonatory gap पर ही अगर आपको फील हो गया या गले में दर्द हो रहा है और आपने जान लिया कि आपको Vocal Abuse हो गया है, तो उसको कैसे ठीक करना है अब हम उसके ऊपर बात करेंगे। क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए ताकि आप Vocal Abuse को रिवर्स कर सकें या उसको ठीक कर सकें। तो सबसे पहले है कम बात करिए, टॉक लेस, जितना हो सके कम बात करिए, जितना हो सके बोलना अवॉइड करिए। पहली बात तो बात ही मत करिए, जितना हो सके चुप ही रहिए, वही आपकी आवाज़ के लिए ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आप ऑलरेडी सिंगिंग कर रहे हो तो आवाज़ को ज़्यादा यूज़ कर ही रहे हो, तो हो सके तो चुप रहिए, मत बोलिए। सेकंड, अगर आपको बोलना पड़ ही रहा है तो कंट्रोल्ड और सॉफ्ट वॉइस में बोलिए, चिल्ला कर मत बोलिए, शाउट मत करिए, और ऐसी जगह पर बात मत करिए जहाँ पर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नॉइज़ है, बहुत शोर है। उस वक्त चुप रहिए, सामने वाले को कहिए कि मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। जब आप ऐसे सिचुएशन में आ जाए जहाँ पे आप ईजिली बात कर सके तब बात करिए। Next is drink plenty of water. गले को हाइड्रेटेड रखिए, रूम टेम्परेचर का पानी पीजिए, ना एकदम गर्म ना एकदम ठंडा, नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी पीजिए और गले को हाइड्रेटेड रखिए। ज़्यादा पानी पीने से आपका डाइजेशन भी अच्छा होता है और आपका बॉडी भी हेल्दी रहता है, आपका गला भी हेल्दी रहता है। नेक्स्ट इज़, किसी भी तरीके का एडिक्शन हो अगर तो उसको कम करिए या मत करिए। एडिक्शन को अवॉइड करिए। सिगरेट, दारू, चाय, किसी भी तरीके की चीज़ जो आपके डाइजेशन को वीक करे या आपके गले को इरिटेट करे या उसको ड्राई करे, मत करिए। रात को सोने से पहले एक बार फाइव टू टेन मिनट्स स्टीम लीजिए और जितनी बार आप रियाज कर रहे हो, जितना, जितनी भी बार दिन में अगर आप तीन चार बार रियाज करो तो हर रियाज के सेशन के एंड में पाँच मिनट का स्टीम ज़रूर लीजिए। और स्टीम लेने का क्या तरीका है, पहले नाक से लेना है, मुंह से छोड़ना है, फिर मुंह से लेना है, ये तरीका है। ये ऑल्टरनेट ब्रीदिंग करिए, पहले नाक से लीजिए, मुंह से छोड़िए, मुंह से लीजिए, नाक से छोड़िए। इससे आपका जो ओरल और नेज़ल कैविटी है वो अच्छे से स्टीम से साफ हो जाएगा और किसी भी तरीके का Inflammation है तो वो शांत हो जाएगा। अगर आपको वोकल इश्यूज फील हो रहा है, अगर आपको गले में दर्द महसूस हो रहा है तो गुनगुने पानी में एक चुटकी हल्दी डाल के उसको पी लीजिए, उससे भी आपको काफ़ी आराम मिलेगा। रात को सोने से पहले कर लीजिए या दिन में कभी भी जब आपको लगता है कि आपको आवाज़ में तकलीफ महसूस हो रही है तो ये चीज़ आप कर सकते हो। बाम लीजिए, कोई भी बाम जो आपके पास हो, टाइगर बाम या पेन बाम, कोई भी, उससे थोड़ा सा हाथों में लेकर के उसको थोड़ा सा हाँ उंगलियों में लगा करके गले पे मसाज करिए जेंटली, पूरा इससे गले पे मसाज करिए और ऊपर से ल्यूक वार्म वाटर पी लीजिए, उससे काफ़ी रेस्ट मिलेगा आपकी आवाज़ को। नेक्स्ट, गार्गल करिए। गार्गल कैसे करना है, गुनगुना पानी लीजिए, उसमें एक दो चुटकी हल्दी डालिए, आधा चम्मच नमक डालिए और उससे गार्गल करिए। उससे भी आवाज़ को काफ़ी रेस्ट मिलेगा और जो भी इन इरिटेशन होगी, Inflammation होगी, वो ठीक हो जाएगी। मौन रहिए, दिन में एटलीस्ट दो घंटे चुप रहिए। सोते तो आप हो ही छः सात घंटे आठ घंटे, उसके अलावा दिन में कम से कम दो घंटे चुप रहिए। और रियाज के बाद जब भी आप रियाज करते हो, जितनी भी देर आपने रियाज किया, समझ लीजिए आपने एक घंटा रियाज किया तो कम से कम तीस पैंतीस मिनट चुप रहिए, कुछ मत बोलिए। रियाज के बाद कुछ नहीं बोलना है, आवाज़ को प्रॉपर रेस्ट दीजिए, क्योंकि आवाज़ ऑलरेडी आपने यूज़ की है, अब उसको करेक्ट रेस्ट दीजिए ताकि वो फिर से रीसेट हो जाए। कई बार हमारी हैबिट होती है, हम रियाज करने के बाद तुरंत बोलने लगते हैं, गलत आदत है ये, इसको अवॉइड करिए। रियाज के बाद कम से कम जितना देर रियाज किया उसका आधा टाइम या वन थर्ड टाइम आवाज़ को रेस्ट दीजिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट गाने वालों के लिए, कम बात करिए, गाना ज़्यादा गाइए। अगर आपको सच में गाना गाना है तो बात कम करिए, गाना ज़्यादा गाइए, ताकि आप अपनी आवाज़ को हेल्दी रख सकें। सही तरीके से रियाज करिए, सही रूटीन फॉलो करिए और किसी भी तरीके का वोकल इश्यूज अगर आपको फील होता है और आपको लगता है कि नहीं ठीक हो रहा है तो आप डॉक्टर को दिखाइए ज़रूर, और ऐसा सिचुएशन ही मत क्रिएट होने दीजिए जहाँ पर आपको डॉक्टर के पास जाना पड़े। तो ये थे कुछ रेमेडीज़, कुछ सजेशंस जो मैं समझ कर दे पाया। अगर आपको लगता है कि कुछ और भी आप कर सकते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको Vocal Abuse फील हुआ है अब तक तो क्यों हुआ है, क्या रीज़न है, जो मैंने रीज़न्स बताए उसमें से कोई रीज़न है जो आपको लगता है जिसकी वजह से आपको Vocal Abuse हुआ है, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। आशा करता हूँ ये रेमेडीज़ आपको ज़रूर काम आएगी और आप इसका लाभ ज़रूर उठाएंगे और अपनी आवाज़ को हेल्दी रखेंगे। आपको इस video में क्या अच्छा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करिए। कमेंट आप करते हैं तो अच्छा लगता है, तो कमेंट करते रहिए, अपने व्यूज़ अपने एक्सपीरियंसेस मुझसे शेयर करते रहिए। आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपको ऐसे ही किसी एक नए और इंटरेस्टिंग video के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।